गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में सिंधु सभ्यता के प्रमुख स्थल, नदी, उत्खननकर्ता एवं वर्तमान स्थिति के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, ये वीडियो हमने एग्जाम को ध्यान में रखते हुए बनाया है, क्योंकि कई बार सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख स्थल पूछ लेते हैं, उन स्थलों की स्थिति है उसके बारे में पूछ लेते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में आपको ये सब बातें मिलेंगी। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी पहुंच सके। और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप इतिहास की अच्छे से तैयारी कर सकें, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं सिंधु सभ्यता के प्रमुख स्थल। सबसे पहले है हड़प्पा। हड़प्पा नामक स्थल रावी नदी के तट पर वर्तमान पाकिस्तान के मोंटमोगरी जिले में स्थित है, ठीक है। इस स्थल के उत्खनन का कार्य 1921 ईस्वी में दयाराम साहनी एवं माधोस्वरूप वत्स ने किया था, ठीक है। फिर अगला स्थल आता है मोहनजोदड़ो। यह स्थल सिन्धु नदी के तट पर वर्तमान पाकिस्तान के सिंध प्रांत के लरकाना जिले में स्थित है। इस स्थल के उत्खनन का कार्य 1922 ईस्वी में राखल दास बनर्जी ने करवाया था, ठीक है। अगला स्थल आता है चन्हूदङो। यह स्थल सिन्धु नदी के तट पर वर्तमान में पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है। इसके उत्खनन का कार्य 1931 ईस्वी में गोपाल मजूमदार ने करवाया था तथा 1943 ईस्वी में मैके द्वारा यहाँ उत्खनन का कार्य करवाया गया। अगला स्थल आता है कालीबंगा। कालीबंगा घग्घर नदी के तट पर राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में स्थित है, जिसका बी.बी.लाल एवं बी.के थापर द्वारा उन्नीस सौ तिरपन में उत्खनन करवाया गया। कोटदीजी, यह स्थल सिन्धु नदी के तट पर सिंध प्रांत पाकिस्तान के खैरपुर में स्थित है। इस स्थल की सर्वप्रथम खोज धुर्वे ने 1935 ईस्वी में की, जहां पर उन्नीस सौ तिरपन में फजल अहमद ने उत्खनन का कार्य करवाया था। अगला स्थल आता है रंगपुर। यह स्थल मादर नामक नदी के तट पर स्थित गुजरात के काठियावाड़ जिले में स्थित है, जिसके उत्खनन का कार्य रंगनाथ राव ने उन्नीस सौ तिरपन चौवन में करवाया था। अगला स्थल आता है रोपड़। रोपड़ नामक स्थल सतलज नदी के तट पर पंजाब के रोपड़ जिले में स्थित है। 1950 में इसकी खोज बी.बी.लाल ने की थी, जिसके उत्खनन का कार्य उन्नीस सौ तिरपन।
से छप्पन में यज्ञदत्त शर्मा ने करवाया था। अगला स्थल आता लोथल। लोथल भोगवा नदी के तट पर गुजरात के अहमदाबाद जिले में स्थित है, जिसके उत्खनन का कार्य 1955 से उन्नीस सौ बासठ में रंगनाथ राव ने करवाया था। अगला स्थल आता है आलमगीरपुर। यह स्थल हिंडन नदी के तट पर वर्तमान में उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में स्थित है, जिसके उत्खनन का कार्य उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में यज्ञदत्त शर्मा ने करवाया था। अगला स्थल आता है सुतकागेण्डोर। यह स्थल दास्क नदी के तट पर वर्तमान में पाकिस्तान के लरकाना में समुद्र के तट के किनारे स्थित है। यहाँ पर उत्खनन का कार्य 1927 तथा उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में ओरेज स्टाइल तथा जॉर्ज डेल्स ने करवाया था। अगला स्थल आता है बनावली। बनावली रंगोई नदी के तट पर स्थित वर्तमान में हरियाणा के हिसार जिले में स्थित है। यहाँ के उत्खनन का कार्य 1974 ईस्वी में रविंद्र सिंह बिष्ट ने करवाया था। अगला स्थल आता है धौलावीरा। यह वर्तमान में गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है। यहाँ पर उत्खनन का कार्य उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे ईस्वी में रविंद्र सिंह बिष्ट ने करवाया था। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण स्थल हैं जो सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित है और एग्जाम में एक आधा स्थल पूछा जाता है, तो वीडियो को बार-बार देखें, ध्यान से देखें और इसी प्रकार से आपको और भी वीडियो हम दिखाएंगे। तो बने रहे YouTube channel IndiaOldDays पे।